जग है करनाटका के मंगलूर शहर के स्वामी कोरगजा का मंदिर मंदिर के दान पात्र से निकलता है यूज किये वे कॉंड़ा और तुरंद ये गढ़ना आग की तरह फिल जाती है और हंगामा शुरू हो जाता है बगवान शीव के स्वरू स्वामी कोरगजा के भक्तों के आखों में खोन उतराता है लेकिन कुछ नहीं होता लोग निराश होकर इस गनित काम को कोस्ट कर रहे जाता है लेकिन बगवान कोरगजा इस कृत्ते के लिए माफ करने के मूड में नहीं थे अचानक तीन दिन बाद दो मुस्लिम युवक रोते हुए मंदिर के पुजारी के पास पहुंचते हैं और गिड़ गिड़ा कर माफी माइन लगते हैं इन दोनों युवकों का नाम था अब्दुलरहीम और अब्दुल्तौसिक फिर दोनों पुलिस को अपने अब तक के λिए सारे ग्र्णित कारें को विस्तार से बताना शुरू करते हैं दोनोंने कबूल किया जिए पहले उनोंने मंदिर में पेशाप किया उसके बाद मंदिर के दान पात्र में यूज़ की वे कॉंडम डाले और ऐसा इन लोगों ने तीन और मंदिरों में किया था उन दोनों ने बताया कि उनके साथी नवाद के साथ मिलकर कुछ दिन पहले मंदिर की दान पेटी में कॉंडॉम डाला था लेकिन नवाद अब माफि मालने के लिए जिन्दा नहीं है दान पेटी में कॉंडॉम डालने के बाद उसे अगले दिन खून की उल्टिया होने लगी और उसके मल से भी खून निकलने लगा अंतुमेवे अपने घर की दिवारों पर सर पटक पटक कर मर गया मरते समय उसने बताया कि बागवान कोरगजा उन सब पर बहुत ज़्यादा नाराज है अब सिर्व वहीं दोनों बचे हैं अब्दुलरहीम और अब्दुलतौफिक लेकिन वक्त बितने के साथ रहीम को भी खून की उल्टिया आना लगती है बिल्कुल वैसे ही जैसे नवाज को हुई थी इसके बाद दोनों अपनी जान जाने के डर से पुजारी की शरण में आ जाते हैं और माफी की भीक मांगने लगते हैं बगवान के सामने खड़े होकर दोनों स्युकार करते हैं और दया की भीक मांगते हैं बगवान कोर्गया शेव का स्वरूप है, न्याय और अक्षा के देव हैं। बगवान कोर्गया ने उन तीनों यूकों को अपने आप सजा दी। यह वाक्या सनातन और इश्वर के स्वरूप को गलत बोलने वाले या मंदिर जैसी पवित्य जगे को दूशित करने वालों के एक सबक है और ऐसे कई वाक्ये गाओं और शेहरों में सुनने को मिलते रहते हैं। तो कैसा लगा आपको यह इश्वर का न्याय कमेंट में जरू बताएए।